नमस्कार, Udaan IAS ADMINISTRATIVE ACADEMY के ई लर्निंग प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। मैं हूं सुधीर वर्मा और जैसा कि आप सभी को पता है कि पिछली वीडियोस में हमने 4 अगस्त तक के करंट अफेयर्स को कवर कर लिया था। इस वीडियो के अंतर्गत हम 5 अगस्त से लेकर 10 अगस्त तक के करंट अफेयर्स को कवर करने वाले हैं। आज की वीडियो में आगे बढ़ने के पहले आप सभी को पुनः एक बार सूचित कर दें कि Udaan IAS ADMINISTRATIVE ACADEMY के द्वारा CGPSC प्रीलिम्स के लिए एक टेस्ट सीरीज का आयोजन 21 अगस्त से किया जा रहा है। ये टेस्ट सीरीज तीन अलग-अलग लेवल्स में लिया जाएगा, जिसमें पहला लेवल बेसिक लेवल का होगा, दूसरा एडवांस लेवल का होगा और तीसरा मेगा टेस्ट के रूप में आयोजित किया जाएगा। इस टेस्ट सीरीज से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए आप इन दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। चलिए, तो पिछली कक्षा में मैंने आपको कुछ प्रश्न पूछे थे, उनके उत्तर की ओर एक नजर डाल लेते हैं। पहला प्रश्न आपको पूछा था कि भारत और रूस के बीच 12वां संयुक्त सैन्य अभ्यास का नाम क्या है? ऑप्शन था इंदिरा, वरुणा, मेनका या पूर्णिमा। तो इसका सही आंसर है इंदिरा। इसको याद करने के लिए मैंने एक तरीका भी बताया था आपको, है ना, I N D R. I N D represent करता है इंडिया को और आर जो है ये रिप्रेजेंट करता है रशिया को। ठीक, तो इस तरीके से भी आप इसको याद रख सकते हैं। चलिए, अगला प्रश्न था, हाल ही में बांस औद्योगिक पार्क की आधारशिला कहां रखी गई है? ऑप्शन था असम, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश या त्रिपुरा। तो इसका सही आंसर है असम। असम पहला राज्य है जहां पर बांस औद्योगिक पार्क की स्थापना की गई है। दूसरा जहां पर प्रस्तावित है, कहां पर प्रस्तावित है? अरुणाचल प्रदेश में। इस पर भी हमने बात की थी। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न था, कोविड नाइनटीन के खिलाफ शत प्रतिशत टीकाकरण वाला देश का पहला शहर कौन सा है? तो इसका आंसर है उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर। ठीक, अगला प्रश्न है, कर्नाटक राज्य के नए मुख्यमंत्री कौन हैं? ठीक, इसके, इस पर भी हमने बात की थी। आंसर है बसवराज बोम्मई। ठीक, अगला प्रश्न था, भारत के 40वें विश्व धरोहर स्थल के रूप में किस स्थल को घोषित किया गया है? ऑप्शन था धौलावीरा, बनवाली, राखीगढ़ी या कालीबंगा। तो इसका सही आंसर है धौलावीरा। सिंधु घाटी सभ्यता का पहला स्थल है जिसको यूनेस्को विश्व धरोहर में शामिल किया गया है। ठीक, चलिए, तो आज का पहला टॉपिक टोक्यो ओलंपिक से जुड़ा है। इसके कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को हम देखेंगे जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। तो पहला तथ्य है कि इस आयोजन को 23 जुलाई से 8 अगस्त तक आयोजित किया गया था।
दूसरा फैक्ट है कि टोक्यो एशिया का पहला शहर है जो ओलंपिक की दूसरी बार मेजबानी कर रहा है। ठीक है, एशिया में पहला ऐसा शहर जिसने ओलंपिक की दो बार मेजबानी की है, तो कौन सा शहर है? टोक्यो। आपको पता होगा जापान की राजधानी है। इससे पहले यहां 1964 में ओलंपिक गेम्स हुए थे। ठीक है, 1964 में यहां पर ओलंपिक गेम्स का आयोजन किया गया था। तो, तो ये दूसरा बार ऐसा हो रहा है कि यहां पर एश, जो ओलंपिक गेम्स है इसका आयोजन किया गया है। ठीक, इस आयोजन का शुभंकर मिराई तोवा था। ठीक है, मिराई तोवा को याद रखिएगा, बहुत बार एग्जाम में पूछता है, ये है मिराई तोवा। ठीक, ये टोक्यो ओलंपिक 2020 का शुभंकर था। ठीक, खेलों के इस महाकुंभ में 205 देशों के 11,000 से अधिक एथलीटों ने 33 खेल और तीन सौ उनतालीस इवेंट्स में हिस्सा लिया। ठीक, तो यहां से महत्वपूर्ण फैक्ट निकल के आता है कि कितने देशों ने टोक्यो ओलंपिक में भाग लिया, तो याद रखिएगा 205 देशों ने। चलिए अगला बिंदु है कि टोक्यो ओलंपिक में इस बार भारत की तरफ से सबसे बड़ा दल, ठीक है, याद रखिएगा 100, अच्छा ये 127 है, इसको करेक्ट कर लेंगे। ठीक, 127 सदस्य जो है, 127 खिलाड़ी जो है वो टोक्यो पहुंचे थे, जिन्होंने कुल 18 स्पोर्ट्स इवेंट में हिस्सा लिया था। ठीक है, तो टोटल कितने सदस्यों ने भाग लिया, तो याद रखिएगा 127 सदस्यों ने। ठीक, इस आयोजन के पदक तालिका की बात करें तो यूनाइटेड स्टेट्स यानी कि अमेरिका ने कुल 113 पदक हासिल करके इस आयोजन में प्रथम स्थान प्राप्त किया है। दूसरे स्थान पर चीन रहा था और तीसरे स्थान पर जापान है। भारत के क्रम की बात करें तो भारत का रैंक है 48वां और भारत ने एक स्वर्ण पदक, दो रजत पदक और चार कांस्य पदक जीतकर कुल सात पदक अपने नाम किए हैं। ठीक, भारत के पदक विजेताओं की बात करें तो स्वर्ण पदक नीरज चोपड़ा जी ने भाला फेंक खेल में प्राप्त किया है। रजत पदक की बात करें तो मीराबाई चानू और रवि दाहिया, ठीक है, मीराबाई चानू भारोत्तोलन से संबंधित है और रवि दाहिया कुश्ती से संबंधित है। वहीं अगर कांस्य पदक की बात करें तो hockey team, Indian hockey team ने कांस्य पदक जीता है। पीवी सिंधु जो कि बैडमिंटन से संबंधित है, इन्होंने कांस्य पदक जीता है। और लवलीना बोरगोहेन, ठीक है, इन्होंने मुक्केबाजी में कांस्य पदक जीता है। इसके अलावा कुश्ती में बजरंग पूनिया ने कांस्य पदक प्राप्त किया है। तो इस प्रकार से कुल सात पदक भारत को प्राप्त हुए हैं। याद रखिएगा एक स्वर्ण पदक ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है आगे देखते हैं। चलिए अगला पॉइंट है, नीरज चोपड़ा व्यक्तिगत श्रेणी में स्वर्ण पदक जीतने वाले दूसरे भारतीय बने हैं। ठीक, यदि पहले भारतीय की बात करें जिन्होंने व्यक्तिगत श्रेणी में स्वर्ण पदक प्राप्त किया है तो उनका नाम क्या है? अभिनव बिंद्रा। याद रखिएगा अभिनव बिंद्रा।
इन्होंने पहली बार व्यक्तिगत श्रेणी में स्वर्ण पदक प्राप्त किया था। ठीक, तो इस प्रकार से नीरज चोपड़ा जो है भाला फेंक से संबंधित है, आपको पता होगा जेवलिन थ्रो से। ठीक, तो याद रखिएगा नीरज चोपड़ा जो है ये स्वर्ण पदक जीतने वाले, ठीक है, किस श्रेणी में? व्यक्तिगत श्रेणी में दूसरे भारतीय बने हैं। पहले कौन है? अभिनव बिंद्रा, शूटिंग वाले थे। ठीक, पीवी सिंधु पहली भारतीय खिलाड़ी बनी, ठीक है, असल में ये खिलाड़ी नहीं, पहली भारतीय महिला बनी जिन्होंने ओलंपिक खेलों में दो पदक जीते हैं। इससे पहले उन्होंने रियो ओलंपिक में रजत पदक जीता था। ठीक, देखिए दो पदक की बात करें ओलंपिक खेलों में तो सबसे पहले जीता था किन्होंने, याद रखिएगा सुशील कुमार जी। ठीक है, सुशील कुमार जो है आपको पता होगा कुश्ती से संबंधित हैं। ठीक, सुशील कुमार ने दो बार पदक जीता है ओलंपिक खेलों में, और अभी इस ओलंपिक में जैसे ही पीवी सिंधु ने कांस्य पदक जीता, ये दूसरी खिलाड़ी बन गई है भारत की जिन्होंने ओलंपिक खेलों में दो पदक जीते हैं। ठीक, तो दो पदक जीतने वाले खिलाड़ियों में सुशील कुमार पहले और पीवी सिंधु दूसरी। लेकिन यहाँ पर यदि महिला की बात करें तो ये भारतीय महिला पहली क्रम की है जिन्होंने ओलंपिक खेलों में दो पदक जीते हैं। ठीक, चलिए, पुरुष हॉकी टीम ने 41 सालों के बाद पदक जीता है। ठीक है, अभी वर्तमान में भारतीय कप्तान है मनप्रीत सिंह। इससे पहले भारतीय टीम ने 1980 के मॉस्को ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता था। ठीक, यहाँ पर हॉकी की बात हो रही है। हॉकी में पिछला पदक जो था वो 1980 में आया था, स्वर्ण पदक जीता था। भारतीय महिला हॉकी टीम पहली बार सेमीफाइनल में पहुँची, तो ये भी भारतीय हॉकी के लिए एक अचीवमेंट है। तलवारबाजी में भवानी देवी ओलंपिक खेलों में क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय बनी है। पहली भारतीय बोल रहे हैं, ठीक, यहाँ पर महिला नहीं, पहली भारतीय है जिसने तलवारबाजी में ओलंपिक खेलों के लिए क्वालिफाई किया है। ठीक, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इस प्रकार के प्रश्न पूछता है कि भवानी देवी का संबंध किस खेल से है, चर्चा में भी है। ठीक, इसी प्रकार नौका चालन में नेत्रा कुमानन खेलों में क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय बनी। ठीक है, नौका चालन में भी अभी तक कोई भी भारतीय क्वालिफाई नहीं कर पाया था। नेत्रा कुमानन पहली भारतीय है जिसने नौका चालन के खेल के लिए क्वालिफाई किया है। ठीक, इसके अलावा एक फैक्ट और इंपॉर्टेंट हो जाता है, ध्वजवाहक। ठीक है, यहाँ से प्रश्न पूछता है, तो देखिए ध्वजवाहक जो है दो समय जो है ध्वज को धारण करते हैं। पहला उद्घाटन समारोह में, यानी जब टोक्यो ओलंपिक का उद्घाटन हुआ उस समय, और दूसरा समापन समारोह में। तो उद्घाटन समारोह में भारतीय ध्वज का वाहन किसने किया था? ठीक, तो उद्घाटन समारोह में दो लोगों ने भारतीय ध्वज को धारण किया था, याद रखिएगा। पहले हैं मैरी कॉम, नाम सुना होगा आपने, बॉक्सिंग की लेजेंड खिलाड़ी हैं हमारे यहाँ की, ठीक। और दूसरे हैं मनप्रीत सिंह, ठीक, हॉकी के कप्तान है, आपको पता होगा। ठीक, समापन समारोह की बात करें तो समापन समारोह में बजरंग पूनिया ने ध्वज धारण किया था, बजरंग पूनिया ने। ठीक, इनको याद रखिएगा, ध्वजवाहक बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जाम के लिए। ठीक, तो उद्घाटन समारोह में दो लोगों ने ध्वज धारण किया था, मैरी कॉम ने और मनप्रीत सिंह ने। वहीं समापन समारोह की बात करें तो बजरंग पूनिया ने ध्वज धारण किया था। ठीक, तो ये हमारे भारत के खिलाड़ी हैं जिन्होंने इस टोक्यो ओलंपिक में पदक जीते हैं। इनको अच्छे से याद रखिएगा, कौन से खेल से संबंधित है, ये एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ। चलिए अगला टॉपिक है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। ये बहुत ज्यादा चर्चा में रहा है अभी, कुछ लोग इसके पक्ष में हैं और कुछ लोग इसके विपक्ष में भी हैं। ठीक है, क्योंकि अभी हाल ही में जो देश का खेल रत्न पुरस्कार है, सर्वोच्च खेल रत्न पुरस्कार, स्वर्गीय राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया है, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। हाल ही में प्रधानमंत्री ने देश के सर्वोच्च खेल सम्मान राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया है। इस पुरस्कार के बारे में बात करें तो इस निर्णय के बाद राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार के नाम से जाना जाएगा। परिवर्तित नाम के साथ अब मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार के साथ 25 लाख रुपए का नगद पुरस्कार दिया जाएगा। ठीक, तो यहां से एक डायरेक्ट प्रश्न बनता है कि देश का सर्वोच्च खेल पुरस्कार कौन सा है, तो याद रखिएगा ऑप्शन में यह भी देगा राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, और ऑप्शन में आपको यह भी देगा, तो आपको किसको लेना है आंसर में, इसको लेना है, क्योंकि इस संबंध में अधिसूचना भी जारी कर दी गई है। ठीक, अगर खेल रत्न पुरस्कार की बात करें तो यह पुरस्कार वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे बयानवे में स्थापित किया गया था। और पहले प्राप्तकर्ता की बात करें तो शतरंज के दिग्गज खिलाड़ी कौन, विश्वनाथन आनंद इसके पहले प्राप्तकर्ता बने थे। ठीक, अन्य विजेताओं की बात करें तो लिएंडर पेस, आपको पता होगा टेनिस के बड़े खिलाड़ी रहे हैं भारत के, सचिन तेंदुलकर, धनराज पिल्ले, पुलेला गोपीचंद, अभिनव बिंद्रा, अंजू बॉबी जॉर्ज, मैरी कॉम और रानी रामपाल। ठीक है, ये इन खिलाड़ियों को इस पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। अब बात करते हैं मेजर ध्यानचंद की। तो मेजर ध्यानचंद उस ओलंपिक टीम का हिस्सा थे जिसने वर्ष 1928, 1932 और 1936 में स्वर्ण पदक जीते थे। आपको पता होगा कि हॉकी के जादूगर के नाम से इनको जाना जाता है। ठीक, द विजार्ड के नाम से मशहूर फील्ड हॉकी खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद ने वर्ष 1926 से उन्नीस सौ उनचास तक अंतरराष्ट्रीय हॉकी खेली और अपने कैरियर में 400 से अधिक गोल किए हैं। ठीक है, ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है।
400 से अधिक गोल करना हॉकी में। ठीक, वर्ष 2002 में नई दिल्ली के नेशनल स्टेडियम का नाम बदलकर ध्यानचंद जी के नाम पर क्या रखा गया? ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम कर दिया गया था। वहीं 29 अगस्त 1905 को जन्मे मेजर ध्यानचंद की जयंती को चिन्हित करने के लिए 29 अगस्त को हर साल पूरे राष्ट्र में राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। तो यहाँ से भी प्रश्न बनता है कि राष्ट्रीय खेल दिवस किसकी स्मृति में मनाया जाता है? तो याद रखिएगा मेजर ध्यानचंद जी की स्मृति में। यहाँ पर आप फोटो देख पा रहे हैं इनकी, ठीक, ये है मेजर ध्यानचंद जी। ठीक, चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ। चलिए, अगला टॉपिक चर्चित व्यक्तित्व से संबंधित है। चर्चित व्यक्तित्व में है रेखा शर्मा जी। आपको पता होगा कि राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष हैं और अभी क्यों चर्चा में है तो आइए देखते हैं। राष्ट्रीय महिला आयोग की मौजूदा अध्यक्ष रेखा शर्मा को हाल ही में तीन वर्ष का कार्यकाल विस्तार कर दिया गया है। ठीक है, यानी इनके कार्यकाल को आगामी तीन वर्षों के लिए विस्तारित कर दिया गया है। रेखा शर्मा ने 7 अगस्त 2018 को राष्ट्रीय महिला आयोग का के अध्यक्ष का पदभार ग्रहण किया था। वह अगस्त 2015 में एक सदस्य के तौर पर आयोग से जुड़ी थी, यानी कि वर्ष 2015 से लेकर वर्ष 2018 तक ये इस राष्ट्रीय महिला आयोग की सदस्य थी और पूर्णकालिक अध्यक्ष के तौर पर नियुक्त होने से पूर्व उन्हें सितंबर 2017 में अध्यक्ष के रूप में अतिरिक्त प्रभार प्रदान किया गया था। ठीक, तो अतिरिक्त प्रभार प्रभारी के रूप में काम कर रही थी वर्ष 2017 से, सितंबर 2017 से, और पूर्णकालिक अध्यक्ष कब बनी? 7 अगस्त 2018 को। तो याद रखिएगा, आगामी तीन वर्षों के लिए राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष कौन होंगी? रेखा शर्मा जी। थोड़ा सा इस राष्ट्रीय महिला आयोग के बारे में जान लेते हैं कि इस आयोग का गठन जनवरी उन्नीस में राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम 1990 के तहत एक सांविधिक निकाय के रूप में किया गया था। तो याद रखिएगा, इसका गठन कब हुआ है? जनवरी उन्नीस में। आयोग के उद्देश्यों की बात करें तो पहला उद्देश्य है महिलाओं की संवैधानिक और कानूनी सुरक्षा सुनिश्चित करना, उनके लिए विधायी सुझावों की सिफारिश करना। ठीक है, बहुत सारे एक्ट जो है उसके अंतर्गत जो पीड़ित महिलाएँ हैं उनको विधायी सुझाव दिए जाते हैं इसके अंतर्गत। ठीक है, जैसे घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम, ठीक है, वर्ष 2005 में आया था वो एक्ट। ठीक, शिकायतों का निवारण करना तथा महिलाओं को प्रभावित करने वाले सभी नीतिगत मामलों में सरकार को सलाह देना, यानी कि यदि केंद्र सरकार के द्वारा ऐसा कोई अधिनियम लाया जाता है जिससे कि महिलाओं को प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से कुछ प्रभाव पड़ रहा है महिलाओं पर, तो उससे संबंधित नीतिगत मामलों में केंद्र सरकार को सलाह देना भी इसका कार्य है।
इस आयोग में केंद्र सरकार द्वारा नियुक्त एक अध्यक्ष, पाँच सदस्य और एक सदस्य सचिव होता है। ठीक है, तो ये इसकी संरचना है। चलिए अगला व्यक्तित्व है पद्मा सचदेव। समकालीन डोगरी साहित्य की जननी कहने, कही जाने वाली पद्मा सचदेव का हाल ही में इक्यासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। ठीक है, इनका हाल ही में निधन हो गया है और इनको डोगरी साहित्य की जननी कहा जाता है, समकालीन डोगरी साहित्य की जननी कहा जाता है। ठीक, वह डोगरी भाषा की पहली आधुनिक महिला कवयित्री थी। पद्मा सचदेव के पहले कविता संग्रह मेरी कविता मेरे गीत उन्नीस सौ उनहत्तर में लिखा गया था ये। इसको वर्ष 1971 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। वर्ष 2015 में उन्हें अपनी आत्मकथा बूंद बावरी के लिए पद्मश्री और सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया था। वर्ष 2019 में उन्हें साहित्य के क्षेत्र में आजीवन उपलब्धि के लिए प्रतिष्ठित साहित्य अकादमी फेलोशिप भी प्रदान की गई थी। तो याद रखिएगा, यहाँ से एक फैक्ट जो है, ठीक है, समकालीन डोगरी साहित्य की जननी किसे कहा जाता है, तो याद रखिएगा पद्मा सचदेव जी को। ठीक, यहाँ से एक प्रकार का प्रश्न ऐसा ही बनता है कि पद्मा सचदेव जी का संबंध किस भाषा की कविताओं से रहा है, तो याद रखिएगा डोगरी भाषा, डोगरी भाषा से इनका संबंध रहा है। ठीक, चलते हैं अगले टॉपिक पर। चलिए अगला टॉपिक है आरबीआई की मौद्रिक दरें। हाल ही में ये जो मौद्रिक दरें हैं इनका पुनः समायोजन किया गया है। ठीक है, इसके लिए एक समिति बनती है जिसका नाम क्या है, मौद्रिक नीति समिति। ठीक है, मौद्रिक नीति समिति जो है ये केंद्र सरकार की एक सांविधिक समिति होती है। ठीक है, जो भारत की पहली मौद्रिक नीति समिति है वो वर्ष 2016 में उर्जित पटेल समिति की अनुशंसा पर गठित की गई थी। उर्जित पटेल, आपको पता होगा कि उस समय भारत के, भारत में जो केंद्रीय बैंक है आरबीआई, उसके गवर्नर थे। ठीक, तो उर्जित पटेल समिति की अनुशंसा पर पहली मौद्रिक नीति जो है ये लाई गई थी, ठीक, गठित की गई थी। और उसके बाद से ये जो समिति है वो प्रत्येक दो माह में ये जो मौद्रिक दर होते हैं, ठीक है, जिसके अंतर्गत रेपो दर होता है, है ना, रिवर्स रेपो दर होता है, जीडीपी का परसेंटेज होता है, वृद्धि दर होता है, इन सभी को अनुमानित करती है, इन सब का संशोधन करती है। ठीक, तो हाल ही में आरबीआई की मौद्रिक नीति समिति की बैठक हुई जिसमें प्रमुख नीतिगत दरों को अपरिवर्तित रखा गया है। ठीक है, यानी कि अभी जो बैठक हुई उसमें ये जो आरबीआई की पूर्व संचालित दरें थी उनको अपरिवर्तित रखा गया, उनमें कोई फेरबदल नहीं किया गया है। रेपो दर की बात करें तो वो चार प्रतिशत पर स्थायी है।
वहीं यदि रिवर्स रेपो दर की बात करें तो तीन दशमलव तीन पांच प्रतिशत पर स्थायी है। वित्त वर्ष 2021-22 के लिए मुद्रास्फीति दर, ठीक है, कितना रखा गया लक्ष्य? पांच दशमलव सात प्रतिशत। वहीं वित्त वर्ष 2021-22 के लिए वास्तविक जीडीपी वृद्धि दर का अनुमान कितने प्रतिशत का है? नौ दशमलव पांच प्रतिशत का। ठीक है, आपको पता होगा कि तिमाही इसकी संगणना होती है, जिसके अंतर्गत पहले क्वार्टर में इक्कीस दशमलव चार प्रतिशत अनुमानित है, दूसरे क्वार्टर में, ठीक है, क्वार्टर का मतलब होता है तीन माह का समय, ठीक है, एक वर्ष को आप चार क्वार्टर्स में बांट सकते हो, तो दूसरे क्वार्टर में सात दशमलव तीन प्रतिशत, तीसरे क्वार्टर में छह दशमलव तीन प्रतिशत और चौथे क्वार्टर में छह दशमलव एक प्रतिशत की वृद्धि दर जो है इसके द्वारा अनुमानित की गई है। याद रखिएगा ये दर जो है आपको एग्जाम में डायरेक्ट पूछता है। ठीक, चलते हैं अगले टॉपिक पर। चलिए अगला टॉपिक है उत्तराखंड भूकंप अलर्ट ऐप। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि भारत सरकार के द्वारा पहला ये ऐप है जो कि भूकंप के संबंध में पहले से जानकारी देता है। ठीक है, भारत भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान रुड़की आईआईटीआर ने हाल ही में उत्तराखंड भूकंप भूकंप अलर्ट ऐप लॉन्च किया है, जो कि भारत का पहला, इसको याद रखें, भारत का पहला भूकंप पूर्व चेतावनी मोबाइल एप्लीकेशन है। यह भूकंप अलर्ट के बारे में लोगों को सूचित करने के लिए अपनी तरह का देश का पहला एप्लीकेशन है। ठीक, तो याद रखिएगा यहां से वैसे इंपॉर्टेंट बोला जाए तो ये इस एप्लीकेशन का नाम है। ठीक, किसके द्वारा विकसित किया गया है तो याद रखिएगा आईआईटी रुड़की जो है इसने इसको विकसित किया है। चलते हैं अगले सेक्शन में। चलिए हमारा अगला सेक्शन है क्वेश्चन आंसर का सेक्शन, जिसके अंतर्गत पहला प्रश्न है तलवारबाजी में ओलंपिक खेलों में क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय कौन है? तो इसका आंसर आप हमको कमेंट बॉक्स में देंगे। देखिए टोक्यो ओलंपिक से जुड़े हुए जो फैक्ट आपको बताए गए हैं वो कहीं ना कहीं आपके एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो सारे फैक्ट्स को आप अच्छे से तैयार करेंगे। ठीक, चलिए अगला है डोगरी भाषा की पहली आधुनिक महिला कवयित्री किसे माना जाता है? ऑप्शन है पद्मा संथाल, कोकिला वेणी, पद्मा सचदेव या राम्या श्रीनिवास। तो इसका आंसर भी आप हमको कमेंट बॉक्स में देंगे। अगला प्रश्न है राष्ट्रीय महिला आयोग की वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो इसका आंसर हमने देखा था कुछ स्लाइड पहले ही, ठीक, तो आंसर में आप हमको कमेंट करेंगे। अगला प्रश्न है देश के सर्वोच्च खेल रत्न सम्मान राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर किसके नाम पर कर दिया गया है? ऑप्शन है मेजर ध्यानचंद, विश्वनाथन आनंद, मिल्खा सिंह, ठीक है ये मिल्खा सिंह है, सुनील गावस्कर। तो, तो इसका आंसर भी आप हमको कमेंट बॉक्स में देंगे।
तो ये थे 5 अगस्त से लेकर 10 अगस्त तक के कुछ ऐसे महत्वपूर्ण तथ्य जो आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हैं। आशा करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगली कक्षा में कुछ नई जानकारियों के साथ, कुछ नए प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।